हनुमत तेरी शरंड जो ले लेवे एक बार हाथ पकड़ के तुरत्तुम उसकी करते नया पार जै जै श्री सीता राम जै जै बजरन बली प्रियभिक्तो आज हम आपको श्री हनुमान जी की एक सिधा व चमतकारी चौपाई बताएंगे इस चौपाई को रोज नियम से हनुमान चालीसा के पाठ करने के साथ बोलने से ही बड़े से बड़ा शत्रू, भय, संकट व अंधकार दूर होता है सभी मनोरत व इच्छाय पूल्ण होती है इस चमतकारिक चौपाई के बोलने मातर से ही कितना भी बड़ा दुख हो संकट हो, शत्रू भय या जीवन में अंधकार हो, सब मिच जाता है ये चौपाई बजरंगवान की तरह तुरंत ही कारे करती है इस चौपाई को निरंतर शुदहरिदै से बोलने से व्यक्ति के उपर सभी संकट के बादल कटने लगते है ये चौपाई व्यक्ति के जीवन से दुखो पल नहीं मिल पाता, काम धंधे में कोई वरकत नहीं हो रही, बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं, एक के बाद एक समस्या बनी ही रहती है, जीवन में सब और संकट ही संकट है, तो इस चमतकारी चौपाई को हनुमान चालीसा के साथ बोलने से कैसा भी संकट हो, कश्ट हो, सब खत्म होने लगेंगे, इस चमतकारीक चौपाई के बोलने मात्र से ही, जीवन में चल रही सभी परेशानियों से शीग रही छुटकारा मिलने लगता है, और शत्रु भाय संकट वकलेश कटने लगता है, प्रियभक्तों, वे लोग इस चौपाई को जरूर बोले, जो अ आज से ही संकट मोचन श्री हनुमान जी महाराज का पवित्र मन्द से ध्यान करके, इस सिधर चौपाई को बोलिये, तुरंत ही चमतकार होगा, और यदि आप रोज इस चौपाई का 108 बार जाप करते हैं, तो प्रभु जी की अद्भुत क्रिपा से आपके जीवन की सभी प बैट कर, 108 बार जाप करें, और एक बार हनुमान चालीसा का पात करें, और ये संपूर्म जाप दाहिने हाथ में जल लेकर हनुमान जी के चरणों में समर्पित कर दें, कुछ ही दिनों में आप देखेंगे, आपकी समस्या और कष्टो का समाधान स्वयम ही होने लगा है, भ प्रियभक्तो, ये चमतकारिक वसिधत चौपाई इस प्रकार है, कहे रीचपती सुनू हनुमाना, का चुप साधी रहे हु बलवाना, कवन सो काज कथिन जगमाही, जो नहीं हो तात तुम पाही, प्रियभक्तो, इस चमतकारी चौपाई का रोज 108 बार जाप करने से, प्रियभक्तो, आपको ये ज्यानवर्दक वीडियो अच्छी लगी है, तो कमेंट में जय श्री राम, जय बजरन बली जरूर लिखे, धन्यवाद